हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो आज मैं आप लोगों के साथ किचन क्लीनिंग का व्लॉग स्टार्ट करने जा रही हूँ, मैं शेयर करने जा रही हूँ सॉरी। और दो दिन में मेरा ये व्लॉग बना था, एक दिन में नहीं हो पाया था, हो भी नहीं पाता है। खैर जब भी मैं kitchen cleaning करती हूँ मुझे नॉर्मली दो या तीन दिन लग जाते हैं। तो दो दिन का ये आप कह सकते हैं वीडियो है। तो पहले दिन तो मैंने जो आप कह सकते हैं ऊपर के जो रैक होते हैं तो उनकी अच्छे से क्लीनिंग कर ली थी और दूसरे दिन मैंने नीचे कर लिया था, क्योंकि ऊपर जो दाल के डब्बे थे, दालें भी मुझे सुखानी थी और प्लस डब्बे भी मैंने साफ़ करे। तो डब्बे मैंने धुले नहीं थे, सिर्फ कपड़े से साफ़ किए थे, क्योंकि फ़िलहाल में ही मैंने भी किए थे साफ़। और जब साफ़ किए थे तो आप लोगों के साथ शेयर भी किया था। और दालें भी ऐसा नहीं है कि मैंने अभी ग्रॉसरी मेरी अभी आई है तो दालें भी पुरानी थी, लेकिन ये हो जाता है ना ज़्यादा टाइम हो जाए तो फिर थोड़ा धूप दिखा लेनी चाहिए, फिर प्लस बरसात का टाइम है तो मेरा यही सब चलता रहता है, कभी जैसे किचन का, कभी कपड़ों का, तो थोड़ा थोड़ा करके मैं सारे अपने घर का क्लीनिंग का काम करती रहती हूँ। इधर देखिए डब्बे भी मैंने अच्छे से साफ़ करके रख लिए हैं। उधर मैंने दालें भी धूप में डाल ली थी और धूप बहुत अच्छी धूप हो रही थी, तो बस वही है, धूप को देख के, मौसम को देख के मैंने ये काम छेड़ा था आप कह सकते हैं। और उसके बाद जो ये रैक मैंने साइड में रखा हुआ है, और जो ये रैक है ना बहुत यूज़फुल रैक है, बहुत ही यूज़फुल है, बिल्कुल छोटा सा है, लेकिन इसमें मेरा बारीक सामान इतना आता है मैं बता नहीं सकती आपको। और इसकी वजह से मेरी किचन फैली फैली हुई भी नहीं लगती है। तो ये डब्बे भी मैंने अच्छे से कपड़े से साफ़ करके इसमें अच्छे से सेट कर लिए थे। और प्लस जो मैंने इनके नीचे वो बिछा रखा था, मतलब कागज़ बिछा रखा है कुछ, तो वो भी मैंने अच्छे से साफ़ करके बिछा लिया था। चेंज नहीं किया था क्योंकि चेंज करने की ज़रूरत नहीं थी अभी फ़िलहाल, मैंने अभी ही ये सब काम किया था और ये काम मैं टाइम टू टाइम करती रहती हूँ। तो इससे क्या होता है ना, मेरी किचन गंदी नहीं होती। और सबसे ज़्यादा क्लीनिंग का काम मेरा किचन का होता है और किचन की मैं बार बार क्लीनिंग करती रहती हूँ। और इस टाइप की क्लीनिंग मेरी मंथ में एक बार होती रहती है। खैर जो डेली हमारी क्लीनिंग होती है वो तो होती है, उसके मंथली भी होती रहती है। ये देखिए अब मैं दिखा रही हूँ, मैंने रैक साफ़ कर लिया और ऊपर के जितने भी रैक थे मैंने सारे साफ़ कर लिए थे। जो दाल वाला रैक था वो तो बिल्कुल खाली हो गया था। और ये शाम का वीडियो था, तो यहाँ पे मैंने दालें सुखा के सारी डब्बों में भर ली थी। तो ये देख लिए, कुछ डब्बे तो खाली है, जैसे मैंने बताया ना कि अभी न्यू ग्रॉसरी नहीं है, ये पुरानी है, तो कुछ दालें मैंने सुखा ली थी और कुछ डब्बे खाली भी हो चुके थे। और उसके बाद ये है नेक्स्ट डे का। तो देखिए मुझे कहाँ चढ़ के सफाई करनी पड़ती है। और ये मतलब मैंने कभी भी शेयर नहीं किया, जब भी मैं विंडो साफ़ करती हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा अजीब सा लगता है, इसलिए मैं शेयर नहीं करती हूँ। तो आज मैंने शेयर कर दिया। फिर वही आता है ना कि एक जैसा ही वीडियो डेली हो जाता है। तो मुझे जो ये खिड़की है ये भी टाइम टू टाइम साफ़ करनी पड़ती है। आप कह सकते हैं मंथ में दो बार तो मुझे साफ़ करनी ही पड़ती है, क्योंकि एक तो यहाँ पे जैसे गैस है, प्लस जैसे होता है ना हम छौंका वौंका लगाते हैं वो चीज़ आती है, ऊपर से रोड का घर है तो धूल भी आती है, तो दोनों चीज़ आती है। तो जो मेरी विंडो है ना वो बहुत जल्दी गंदी होती है तो आप नॉर्मली मुझे मंथ में दो बार ज़रूर क्लीन करनी पड़ती है और क्लीन करके बहुत अच्छा लगता है। जो मेरी यहाँ पे खिड़की है ना, इसकी वजह से बहुत अच्छा मेरे किचन का लुक आता है, बहुत अच्छा लगता है, बहुत सुंदर भी लगता है। और फ्रेंड्स लोग कमेंट भी करते हैं कि आपका किचन बहुत सुंदर है, लेकिन वही चीज़ आपको जैसे मैंने बोला है, सुंदर चीज़ दिखने के लिए, दिखाने के लिए आप जो भी कर सकते हैं, सफ़ाई भी उतना ही माँगता है। उसके बाद यहाँ पे मैं प्यूरीफायर और प्लस गीजर क्लीन कर रही हूँ और प्यूरीफायर मुझे पूरा निकाल के, आप कह सकते हैं ना मतलब पूरा नीचे निकाल के और पूरे से अच्छे से साफ़ करना हो रखा है, क्योंकि प्यूरीफायर हमने बहुत टाइम से यूज़ नहीं किया है तो शायद मैं किसी दिन संडे को ये काम हस्बैंड से करवाऊँ, क्योंकि हस्बैंड ही ये काम करेंगे, मेरे बस का ना, मुझे ना आता है और ना मैं करूँगी तो सोच तो रखा है तो प्यूरीफायर पूरा नीचे निकाल के और अच्छे से क्लीन करना है, लेकिन अभी मैं फ़िलहाल यहाँ पे गीजर प्लस प्यूरीफायर दोनों क्लीन कर रही हूँ और मैं इनका प्लग मैंने दोनों का निकाल लिया था। प्लग निकालने के बाद मैंने क्लीन किया, उसके बाद बारी आती है चिमनी की तो चिमनी की मैं आप लोगों को कटोरी दिखा रही थी। कटोरी में इतना सारा ऑयल जमा हुआ था, यहाँ तक कि मैंने इसका शॉर्ट्स भी बना के डाला है तो आप लोग देखिएगा बहुत ज़्यादा ऑयल उसमें जमा हुआ था। तो उसके बाद मैं यहाँ पे चिमनी भी, भी साफ़ कर लूँगी और वही चीज़ आती है जैसे मॉडलर किचन बनाना देखना तो बहुत सुंदर लगता है लेकिन बहुत ज़्यादा सफ़ाई माँगता है बहुत ज़्यादा। और एक एक आप अभी देखिएगा सिर्फ़ एक ही छोटा सा ही कोना है इस कोने को साफ़ करने में ही मुझे आधा घंटा लग गया था। जिससे पहले मैंने विंडो क्लीन करी उसके बाद प्यूरीफायर प्लस गीजर फिर चिमनी है और इस साइड में गैस भी है प्लस वॉश बेसिन भी है। तो आप कह सकते हैं छोटा सा कोना है लेकिन इस साइड में क्या है ना कि ज़्यादा सफ़ाई के लिए है तो मैंने गैस को एक साइड कर लिया था और उसके बाद यहाँ पे साफ़ कर रही हूँ कि जब हम खाना बनाते हैं या छौंकते हैं, जो भी करते हैं, सब्ज़ी वब्जी जो भी बनाते हैं तो यहाँ पे साइड में थोड़ा गंदा हो जाता है। वैसे तो खैर हम डेली ही सफ़ाई करते हैं, लेकिन होता है ना, एक दिन जब हम अच्छे से टाइम निकाल के अच्छे से क्लीनिंग करते हैं किचन की तो वही टाइम मैंने आज निकाला है। और अगर हम टाइम टू टाइम ऐसे किचन की क्लीनिंग करते रहें तो हमारी किचन बहुत ज़्यादा गंदी नहीं होती है, फैलती नहीं है। और जगह जगह हमें कहीं मतलब काला जमा हुआ सा नहीं दिखता है। तो किचन की तो मेरी बहुत ज़्यादा क्लीनिंग होती है। जैसे नॉर्मली आप लोग देखते भी होंगे मेरे kitchen cleaning के बहुत से व्लॉग बनते हैं और बहुत से मैं नहीं भी बनाती क्योंकि वही जाता है रिपीट बाय रिपीट मैं कितना kitchen cleaning का बनाऊँगी। और क्लीनिंग का काम मेरा बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा ही होता है, लेकिन मैं दिखाती नहीं हूँ क्योंकि इतना मैं कितना क्लीनिंग का दिखाऊँगी वही चीज़ हो जाती है।
उसके बाद यहाँ पे मैंने सूखे कपड़े से अच्छे से सारा साफ़ कर लिया था। तो पहले मैंने जो होता है ना निरमा से या विम से जो भी कह सकते हैं आप, उससे पूरा क्लीन किया था। फिर मैंने गीले कपड़े से और उसके बाद मैंने अच्छे से सूखे कपड़े साफ़ कर लिया है। और इस तरह देखिए मेरी चिमनी बहुत अच्छे से चमक गई है। और जो चिमनी होती है ना, ये भी बहुत ज़्यादा सफ़ाई मांगती है, वरना इसमें ऑयल ना जैसे चिपचिपा सा गोंद टाइप का होता है ना, वैसा हो जाता है। तो वही मैं बोल रही थी, जैसे मॉडलर किचन में होता है, जैसे चिमनी लगा ली, गीजर लगा लिया, प्यूरीफायर लगा लिया, प्लस बॉक्स बना लिए, तो ये सब चीज़ें बहुत इजी है, देखने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वही चीज़ है कि बहुत ज़्यादा सफ़ाई मांगती है। और इस तरह हम, आप कह सकते हैं मेरा ना बहुत ज़्यादा काम भी बढ़ जाता है, मैं इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी भी रहती हूँ। और मैं क्या, हर हाउस वाइफ का यही होता है, कभी kitchen cleaning, कभी बाथरूम क्लीनिंग, कभी बेडशीट क्लीनिंग, तो कभी डस्टिंग, कभी अंदर की क्लीनिंग हो जाती है, कभी बाहर की क्लीनिंग होती है, कभी कपड़ों की क्लीनिंग होती है। और अब जैसे मगर बरसात जाएगी, मौसम चेंज होगा, तो वही सबका जैसे कपड़े उपड़े सुखाने का काम हो जाता है, सर्दियों के कपड़े सुखाओ, गर्मियों के कपड़े सुखाओ, तो बस हम लेडीज़ लोगों का आप कह नहीं सकते, मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक पूरा दिन कहाँ निकल जा रहा है कुछ पता नहीं चल रहा है। और प्लस फिर जो हमने अपने लिए एक और काम बढ़ा लिया है वाईटी का, <laughs> आप कह सकते हैं एक जो हमने सिर दर्द अपने लिए कर रखा है वाईटी का, इसका क्या कहें। तो जो मुझे कैमरा सेट कर करके काम करना पड़ रहा है, तो मैं ही जानती हूँ इसमें मेरा कितना टाइम लग रहा है। तो कैमरा सेट सेट करके काम करने में थोड़ा टाइम ज़्यादा जाता है, तो बस वही है। और प्लस उसके बावजूद भी ना कोई व्यूज़ आते हैं ना कुछ आते हैं, तो चलो कोई बात नहीं, व्यूज़ आए ना आए वो तो खैर अलग बात है, क्योंकि हमें तो अपना काम करना ही है। खैर हमें तो जो सफाई करनी है करनी है, ऐसा नहीं है कि मैं वाईटी पे काम कर रही हूँ तो मैं इसलिए इस काम को कर रही हूँ। मेरा तो ये काम चलता पहले भी होता था, अभी भी होता है और आगे भी होगा। और जैसे मैंने बताया जितना मैं करती हूँ उतना मैं दिखाती नहीं हूँ। और बस मेरी पूरी किचन अच्छे से देखिए कैसे चमचमा गई है और दिखने में बहुत सुंदर भी लग रही है। तो मैं पूरा आपको दिखाऊंगी, देखिए एक कोने से दूसरे कोने तक। तो जो ऊपर के पोर्शन था, रैक था, ऊपर का पोर्शन था, वो मैंने कल क्लीन कर लिया था और नीचे का सारा पोर्शन मैंने आज क्लीन किया है। तो पहले दिन मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा था, लेकिन दूसरे दिन मुझे ज़्यादा टाइम लगा। और ये देखिए पूरी किचन मैं आपको दिखा रही हूँ, देखने में भी बहुत सुंदर लग रही है। और किचन की क्लीनिंग में मुझे टाइम भी बहुत लगता है, मेरी मेहनत भी बहुत लगती है और मेहनत आप लोगों को दिख भी रही होगी। तो जहाँ मेहनत करते हैं वहाँ मेहनत दिखती भी है। तो आप लोगों को मेरी क्लीनिंग का ब्लॉग कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Take care, bye bye and thank you.